तो स्टुडेंट्स आज हम आटन क्राट में लेने वाले हैं उनित 3 में से 10 टूकर तो स्टुडेंट्स पेज नमबर 35 में से जो आपको कभी-कभी दिखा ही देखा है हमारे घर के पास या स्कूल के समय यह टूकर और तो स्टूडेंट्स अब हम देखेंगे प्रैक्टिकली तो students practically हम टूकन देखेंगे ओके ये हम आप जस्ट माराथी में उसको हम ककने या गरुडपक्षी बोलते है तो ये students आपको क्या करना है जो first वाला circle से drawing किया हुआ है जो आपको यहाँ पे जो दिया हुआ square में आपको निकालना है तो students first हम pencil से draw करेंगे जो हमने अभी चोच निकाली है उसके बाद आपको step by step यह drawing निकालना है उसकी cap उसके बाद जो उसकी चोंच है उपर से regular ली देखो change हुई है उट triangle type है उसके बाद आपको यह softly नीचे आके उसका पेट का हिस्सा निकालना है और जो उपर का हिसा है हो stand वाला है और आपको यह देखना है जो यह point है उपर का जो cap type दिखा ही दे रहा हुआ वो आपको क्या करना है चोंच के हिसाब से आपको लेना है तो यह चोंच यहाँ पर होती है तो यह point कहाँ पर होता है और यह चोंच का bottom का हिस्सा कहाँ पर होता है उसके बाद उसकी normally circle वाली आखे और step by step करके जो हमारा जो इतनी चे का हिस्सा है आपको regularly करना है और pencil यूज़ करते समय softly आपको यह pencil draw या दबाना है और यह normally straight line, normally circle और यह जो हिस्सा है जो ये वाला जो निचे का है उसका पेट के निचे की जो cross line है यह यहाँ पर directly बढ़ानी है और यहाँ पर normally circle और यहाँ पर यह जोइन करना है तो students, first हम normally उसकी outline निकालेंगे यह यहाँ पर join करना है जो उसका back side का हिस्सा और उसके बाद उसके pair जो आगे से बड़े हुए दिखाई दे रहा है और back से normally छोटा सा और यह आपको यहाँ पर और जो lift और right जो right का जो pair है आपको normally दिखाई दे रहा होगा और यह उसके बाद आपको क्या करना है यह normally उसकी पूछ है और directly one, two, three, four, four lines normally बीच बीच में clothes निकलना है उसके बाद जो fifth वाली जो line है जो यह slowly निकलना है आपको आपके book में जो square है उसके हिसाब से आपको यह drawing निकलना है तो ज्यादा बड़ा और ज्यादा छोटा ही नहीं चाहिए यह हमेशा हम पढ़ते हैं कि regularly drawing उस page के हिसाब से कितना होना चाहिए ओके students और उसके बाद जो लकड़ी की फंदी है उसको आपको आपके हिसाब से निकाल सकते हो same उस type में यह है उस type में नहीं आया तो ही चलेगा आपके हिसाब से आप निकाल सकते हो okay my dear students यह होने के बाद regularly आपको यह pencil से draw हुआ है okay उसके बाद आपको क्या करना है यह finally आपको ink pen या black gel pen से आपको draw करना है okay चलो students step by step हम यह उसकी चोन से जब हमने drawing जो किया pencil से उसी हिसाब से आपको यह निकालना है ओके यह चोन्च उसके बाद यह चोन्च होने के बाद जो पर का हिस्सा है वो आपको regularly निकालना है first हम निकालेंगे उसका drawing ड्रॉइंग निकालने के बाद step by step हम देखने वाले हैं उस टोकन का sets ओके तो इस प्रकार आपको step by step करके यह complete करना है तो यह paint से black gel paint से आपको यह complete करना है चलो हम अभी step by step करेंगे तो students इस प्रकार आपको first drawing निकालना है यह drawing होने के बाद step by step हम उपर से निचे हम ink paint से या जेल paint से settings निकालेंगे first जो उपर का इस है normally lines cross lines regularly students आपको दिखाई होगा यह जो है आपको cross lines standing lines से ही regularly continue करना है ओके first यह lines होने के बाद आपके normally यह paint से उसकी जो उपर वाली जोच है उसको non standing line और cross lines निकालनके complete करना है इस प्रकार students आपको यह पुरा token complete करना है ओके तो यहाँ पे आपको जो lines दिखाई दे रही है यहाँ पे आपको not regularly cross line standing line आपको दिखाई दे रही होगी यह slowly आपको lines लगानी है और cross line आपको लगानी है यह हुआ उसका face का हिस्सा उसके बाद यहाँ पे regularly जो circle type normally close lines है यहाँ पे normally lines ओके इस प्रकार students आपको यह टुककर्ण्स कम्प्रिट करना है तो students जो हमने pencil से regularly किया हुआ जो हिस्सा है आपको rough करना है जहाँ पे close lines है वहाँ पे आपको standing line, cross line निकालके और आपको overlap करना है ओके इस प्रकार आपको धीरे धीरे यह टुककर्ण्स कम्प्रिट करना है तो students इस प्रकार आपको यह कम्प्रिट करना है आपको यह ध्यान देना है cross line कहाँ पे है regularly तो students, today's आपका homework है पेज नमबर 35 से token यह token आपको आपके book में कम्प्रिट करना है और इस प्रकार आपको students, जो पेज नमबर 34, 35 after जो पेज नमबर 36 वो आपको कम्प्रिट करना है तो student back side का जो हिस्सा है आपको जो incomplete है वो आपको कम्प्रिट करना है और आज यह token है आज कम्प्रिट करना है okay, thank you so much my dear students, stay at home, stay safe